हाई फ्रेंड्स वेलकम टू ग्यानियर दोस्तों आज बात करेंगे कॉलेस्ट्रा मायन के बारे में एक ऐसा ड्रग जो की सरीर के अंदर आपके कॉलेस्ट्रोल को कम करता है और इसका काम करने का तरीका बहुत ही इंटरस्टिंग है तो वीडियो को आप पूरा देखें सब कुछ आप जान जाएंगे और कभी जिन्दगी में भूलेंगे नहीं ठीक है तो जानते है कॉलेस्ट्रा मायन के बारे में क्या है कैसे काम करता है साइड इफेक्ट साब्धानिया और इसका डोज सब कुछ देखने के लिए वीडियो पूरा देखें शुरू करते हैं दोस्तों कॉलेस्ट्रा मायन जादा तर स में आता है 4 मिली ग्राम का स मीलता है तो यह होता क्या है क्या होता है क्या हूँ ऐसेड का स TagoutAl के साथ करने के लिएeton k हुथ जाएगा उससे जूड़ क्यों से इर्ट मिल जाएगा डिग व्यिक्त विज्ट बढ़ते हैं सो बाइल अलगची होती है और यह लेकिन आपके k clubs कर रहा है यहां पर बात आती है को क्यां से श्चाल का कहां कि जाएंगे कॉलिस्ट्रमाइन के सबसे पहला यूज तो यह यह कि भाई यह आपके सरी में कॉलिस्ट्रोल को कम करता है उसको रिड्यूस करता है हाई कॉलिस्ट्रोल को उसके अलबा बाइल एसिट को भी कम करता है क्योंकि उसके जोड़ता है तो बाइल एसिट को यह होता है तीसरा है कि वह जब यह कॉलिस्ट्रोल को कम करेगा तो आपके लिए हार्ट अटेक कार्डियोवास्कुलर डिजीज इन से आपको बचाता है तो यह काम कैसे करता है को निकलता है होता है आतों के अंदर जाके तो वह अपना काम करता है लेकिन फिर क्या होता है यही सीक्रेट होने के बाद बाइल असीड एब्जोब हो जाता आतों में फिर से नवया बाइल असीड बन जाता है तो यह बाइल असीड बनता रहता है यह एब्जॉप्शन चलता रहता है जब Cholestormine दब दीया जाता है तो ऐसे जो beil acid बना लिवर में और secret हुआ आफम है और फिर फिर क्या होता है उसको reabsorb नहीं होने देता है ये Cholestormine इस beil acid को जो है absorb नहीं होने देता है और बाहर निकाल देता है focal माध्यम से ये बाहर निकलता है आदमी के मल के दौरा ये बाहर निकल जाता कौन बाइल एसिड अब इस दौरान क्या होता है कि जो लेवर है अब ये क्या करेंगा है कोलिस्ट्रोल को मेटाबॉलाइट कर देगा ठीक है क्योंकि अब वह बाइल एसिड को रियाब्सॉर्ब नहीं कर रहा है तो इस टाइम पर कौन करेंगा और इसको बाहर करने की कोश्च करेंगा तो बाइल होने पर कोलिस्ट्रोल का मेटाबॉलसुन बढ़ जाए गा और इस तरह से आप के ब्लाप केसे लिपीट कम हो जाएँगे तो इस तरह से या काम करता है और होता क्या, दूस्तों लिवर को अगर अगर अपन बढ़ता रहेगा तो यह है दोस्तों और कहते हैं कि आपका आपकी डाइट अगर अच्छी है तो आपके लिए यह जो ड्रग है कॉलिस्टर माइन यह बहुत अच्छे से वर्क करेगा ऐसा नहीं कि आप ड्रग कॉलिस्टर माइन ले लिए और आप कुछ भी खापी रहे हो आलासी के तरह पड़े हुए हो तो यह काम अच्छे से नहीं करेगा तो आपको प्रॉपर अच्छी डायट लेना है कोलिस्टरोल कोलिस्टरोल ज्यादा नहीं लेना है और आप लेंगे तो आपको जो है अच्छा वर्क करने को मिलेगा इसमें आप समय लेते दोस्तों इसकी कुछ साबधानी क्या रखना और कब तो बिल्कुल भी नहीं देना है अगर आपको हाइपर ट्राइगलेसेमिया की प्रॉड्लम है मतलब की आपके सरी में बहुत जादा ट्राइगलेसराइट की मात्रा है ताब आप इसको इसको इस्तिमाल ना करें ठीक है तो यूज ना करें है ठीक है शराप के साथ तो बिल्कुल यूज नहीं करना है प्रेग्नेंसी की बात की जाए तो प्रेग्नेंसी में डॉक्टर की सलासे दे सकते हैं लेकिन लेक्टेशन मदर्स जो बच्चे को दूट लाती महला वो ले सकते हैं ठीक और ड्राइविंग भी कर सकते हैं कोई दि रखके होते हैं तो ब्लोटिंग हो सकती है को सब्सक्राइशन हो सकता है और इंडाइशन नौजियाख हो सकती है मतलब कि आदम का पेट फूलेगा कब ज रहेगी चक्कर आएंगे उल्टे वगए रहो सकती है तो यह इसके कॉमन से साइड़ इफेक्ट हो सकते हैं अगर और बात करेंगे कि इसका डूस क्या रहता कि दूज सेट इपनि में मिला ना सेचेट को मिक्स करना है और आप इसको इमिजिए चलताला बैटर रहें तो छोटे बच्चों को नहीं डिया चाहिं चोटे बच्चों को दूर करने की Dent हें गेर वीडियो के लाकर सकते हैं अगर आप मारहे के लाइक कर सकते हैं अगर आप मारे चैनल पना बातौन